बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज के इस lecture में हम डिस्कस करने जा रहे हैं comparison of Gilman reagent with Grignard reagent. Basically हम organometallics को डिस्कस कर रहे हैं। इस सीरीज़ में से पहले हमने जितने लेक्चर्स कवर किए हैं इंशाल्लाह उसका भी, उसकी प्लेलिस्ट भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। इसमें स्पेसिफिकली अभी हम जो फोकस कर रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं gilman reagents को। और अगर हम प्रीवियस lecture के साथ कंपेयर करें तो इससे पिछले lecture में भी हमने gilman reagent की रिएक्टिविटी को कंपेयर किया था विद grignard reagent, लेकिन वहाँ पर स्पेसिफिकली जिस रिएक्शन को हमने डिस्कस किया था वो थे Coupling reaction, जिसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आज के lecture में हम स्पेसिफिकली जिस रिएक्शन पे फोकस करने जा रहे हैं ये है reaction with alpha beta unsaturated carbonyls. Simply अगर हम lecture को स्टार्ट करने से पहले ब्रीफ इंट्रो देखें तो इस lecture में हम डिस्कस क्या करने जा रहे हैं, हम रिएक्टिविटी डिफरेंस देखने जा रहे हैं gilman reagent का विद grignard reagent. स्पेसिफिकली जो हम सबस्ट्रेट लेंगे, हम सबस्ट्रेट कौन सा लेंगे, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स, और देखेंगे कि अगर gilman reagent लिया जाए तो वो इस सबस्ट्रेट के साथ किस तरीके की रिएक्टिविटी शो करता है, और अगर कंपैरेटिवली हम लोग grignard reagent लें तो वो किस तरीके की रिएक्शन परफॉर्म करते हैं। तो चलते हैं lecture को स्टार्ट करते हैं। मीन सिंपली अगर हम देखें तो हमें क्या करना है, gilman reagent जो कि क्या है, डाई अल्काइल लिथियम क्यूपरेट, इसकी रिएक्टिविटी को कंपेयर करना है विद grignard reagent. और स्पेसिफिकली जो आज के lecture में हम जिस रिएक्शन पे फोकस करने जा रहे हैं ये कौन सा रिएक्शन है, हम रिएक्शन परफॉर्म करवाएंगे with alpha beta unsaturated carbonyls. तो इसमें अगर हम कंपैरेटिवली देखें, एक तरफ है हमारे पास gilman reagent और साथ इसको हम कंपेयर कर रहे हैं विद grignard reagent. बेसिक होते दोनों nucleophile हैं। nucleophile क्यों होते हैं, हमें organometallics की एक बेसिक प्रॉपर्टी पता है, जिसका बिल्कुल स्टार्ट पे जब हम इंट्रोडक्शन देख रहे थे organometallics का, वहाँ पर भी हमने ये फैक्टर डिस्कस किया था कि क्या होता है organometallics में ये आर लाइक gilman reagent में ये कॉपर मेटल के साथ लिंक्ड है और grignard reagent में ये मैग्नीशियम मेटल के साथ लिंक्ड है। क्योंकि यहाँ पर जो आर है यानी कार्बन है, ये मेटल के साथ लिंक्ड होता है। It's mean के इस अगर कार्बन के हम कंपैरेटिव इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखें as compare to these metal, तो इसकी क्या होती है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होती है। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी हाई होने की वजह से इसके ऊपर क्या आ जाता है, partial negative charge. It's mean कि यहाँ पर ये जो कार्बन सेंटर है या ये जो आर सेंटर है, ये किसके तौर पर एक्ट करता है, ये एज अ nucleophile एक्ट करता है। लेकिन अब डिपेंडिंग अपॉन रिएजेंट, लाइक यहाँ पर gilman reagent में हम देखें तो हमारे पास आज जो मेटल अटैच है ये कौन सी अटैच है, कॉपर। और grignard reagent में देखें तो कौन सी मेटल अटैच है, मैग्नीशियम मेटल अटैच है। मीन के अगर हम हर रिएजेंट में देखें तो डिफरेंट मेटल अटैच होती है। और ओवरऑल फिर क्या हो जाता है, जो nucleophile है उसका बिहेवियर भी चेंज हो जाता है। लाइक अगर हम gilman reagent की बात करें तो ये क्या है, कंपैरेटिवली soft nucleophile है।
और अगर हम इसको कंपेयर करें विद Grignard Reagent तो ये क्या है, कंपैरेटिवली hard nucleophile है, यानी कि इसमें अगर हम overall charge to size ratio निकालें तो वो क्या आती है, हाई आती है। High charge to size, charge to size ratio की वजह से हम कहते हैं कि कंपैरेटिवली क्या है, hard nucleophile है। और अगर हम इसको कंपेयर करें विद gilman reagent तो यहाँ पर charge to size ratio comparatively क्या आती है, लेस आती है। It's mean कि ये कंपैरेटिवली क्या है, soft nucleophile है। अब यही बेसिक डिफरेंस पॉइंट है, क्योंकि ये अब soft nucleophile है तो इसका बिहेवियर थोड़ा सा डिफरेंट होगा। इसे हम कह रहे हैं ये hard nucleophile बन गया है, तो it's mean इसका hard nucleophile मीन अगर हम सिंपली क्या कह रहे हैं कि high charge to size density है और इसमें क्या है, comparatively less charge to size density है। ठीक हो गया। तो यहाँ पर इस बिहेवियर के डिफरेंस की वजह से क्या होगा, ये रिएक्शन भी डिफरेंटली परफॉर्म करेंगे। लाइक यहाँ पर हमें स्पेसिफिकली कौन से रिएक्शन डिस्कस करने हैं, हमें यहाँ पर डिस्कस करने हैं, रिएक्शन करवाना है इन, इन दोनों रिएजेंट्स का, किसके साथ, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स का। तो अगर हम यहाँ पर देखें, यानी हमारा सबस्ट्रेट क्या है, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स, ये हैं कार्बोनिल्स और ये फंक्शनल ग्रुप के साथ डायरेक्टली अटैच कार्बन अल्फा, ये क्या है बीटा, यानी अल्फा बीटा पोजीशन पे क्या है, अनसेचुरेशन है। ओवरऑल हम सबस्ट्रेट को क्या कह रहे हैं, ये क्या है, अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स हैं। अगर हम यहाँ से देखें, ये position one, position two, position three and position four. अब क्या हो सकता है कि कोई भी जो यहाँ पर हम रिएजेंट यूज़ कर रहे हैं, यानी कि चाहे वो gilman reagent है या वो क्या है Grignard Reagent, उसकी अटैकिंग साइड्स टू साइड्स हैं। या तो वो क्या करे, देखें क्योंकि वो न्यूक्लियोफाइल है, न्यूक्लियोफाइल है तो वो जो सबस्ट्रेट है या तो वो उसकी इस कार्बन पे अटैक कर सकता है, because इस कार्बन को हम देखें तो ये कंपैरेटिवली क्या है, पार्शियल पॉजिटिवली चार्ज है, क्योंकि ये डायरेक्टली लिंक्ड है विद ऑक्सीजन, यानी कि इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ, यानी कि एक तो अटैकिंग साइड ये पॉसिबल हो सकती है। सेकंड क्या हो सकता है कि जो हमारे पास ये सेंटर है, ये सेंटर यहाँ पर क्या है, ये भी क्या हो सकता है, comparatively electro positive in nature हो सकता है, यानी कि या तो इस साइड पर अटैक हो सकता है या इस साइड पर अटैक हो सकता है। अब depending upon nature of incoming nucleophile वो अटैक करेगा। लाइक यहाँ पर हमने बात की कि हमारा जो gilman reagent है ये क्या है, soft nucleophile है। soft nucleophile का मतलब क्या है, इसमें जो चार्ज टू साइज रेशो है वो कम है। जब इसमें चार्ज टू साइज रेशो कम है यानी चार्ज डेंसिटी कम है तो प्रेफरेबली ये अटैक कौन सी साइड पे करेगा, जहाँ पर जो चार्ज डेंसिटी होगी वो कम होगी। अब देखें एक यहाँ पर ये भी कार्बन है और ये भी कार्बन है, अभी हमने देखा कि इन दोनों साइड पे अटैक पॉसिबल है, लेकिन कंपैरेटिवली अगर यहाँ पर हम इस कार्बन को देखें तो ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम के साथ अटैच है। It's mean यहाँ पर चार्ज टू साइज रेशियो जो है या जो चार्ज डेंसिटी है वो हाई है, और यहाँ पर अगर हम बात करें तो चार्ज डेंसिटी कम है। तो देखें इनकमिंग जो न्यूक्लियोफाइल है उसकी क्या है, चार्ज डेंसिटी कम है, it's mean वो प्रेफरेबली अटैक भी कौन सी साइड पे करेगा, जहाँ पर चार्ज डेंसिटी क्या होगी, कम होगी। यानी कि सिंपली हम क्या कह रहे हैं, जब gilman reagent होगा तो उसके लिए प्रेफरेबल जो अटैकिंग साइट है, ये भी हम इसको मैकेनिज्म के साथ भी अंडरस्टैंड करेंगे।
उसके लिए जो प्रेफरेबली अटैकिंग साइट होगी वो कौन सी होगी, फोर पोजीशन होगी, यानी यहाँ से वो प्रेफरेबली अटैक करेगा। अगर हम लोग क्या लेंगे, gilman reagent, तो फिर हम इस तरह से कहते हैं कि इस केस में जो हमारे पास प्रोडक्ट आएंगे वन फोर एडिशन प्रोडक्ट आएंगे। अब कैसे आएंगे, स्टेप वाइज इसका मैकेनिज्म भी अंडरस्टैंड करेंगे। और अगर कंपैरेटिवली हम लोग देखें तो हम कह रहे हैं कि जो Grignard Reagent है ये कंपैरेटिवली क्या है, हार्ड है। लेकिन जब हम लोग केमिस्ट्री डिस्कस कर रहे थे आप ऑर्गेनो लिथियम कंपाउंड की, वहाँ पर भी हमने कंपैरेटिव स्टडी की थी। वहाँ पर हमने देखा था कि ऑल दो ये हार्ड है, लेकिन अगर हम इसको ऑर्गेनो लिथियम के साथ कंपेयर करते हैं तो वो इससे भी ज़्यादा हार्ड होती है। इतनी हार्ड होता है ऑर्गेनो लिथियम, यानी कि उसका जो चार्ज डेंसिटी है वो इतनी हाई है कि वो जस्ट स्पेसिफिकली इस सेंटर पे ही अटैक कर सकता था। ये जब हम रिएक्शन स्टडी कर रहे थे वहाँ पर हम देख रहे थे। तो देखें ज़रा, मतलब कंपैरिजन से क्या होता है, हमें थोड़ा रिएक्टिविटी को अंडरस्टैंड करने में थोड़ा हम मतलब ईजीली इसको अंडरस्टैंड कर पाते हैं। तो ऑर्गेनो लिथियम की हमने बात की यहाँ पर कि हमने जिसको ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं कि ऑर्गेनो लिथियम अगर हम देखें तो वो और ज़्यादा हार्ड होते हैं, यानी इतने हार्ड, उनमें इतनी चार्ज डेंसिटी हाई होती है कि वो स्पेसिफिकली जस्ट इस सेंटर पे ही अटैक कर सकते हैं। तो बात आती है ऑर्गेनो मैग्नीशियम की, यानी Grignard Reagent की। तो इसमें हम क्या कहते हैं कि ये भी कंपैरेटिवली हार्ड हैं, लेकिन इतने ज़्यादा हार्ड नहीं हैं या इतनी इनकी हाई चार्ज डेंसिटी नहीं है कि ये जस्ट स्पेसिफिकली सेंटर पे ही अटैक कर सकें। यानी फिर इनमें हम कहते हैं कि इनके पास ऑप्शन होता है, इनके पास पॉसिबिलिटी होती है। अगर ये सेंटर पे अटैक करते हैं तो हम कहते हैं कि ये कौन से एडिशन प्रोडक्ट देते हैं, वन टू एडिशन प्रोडक्ट। अब अटैक होता कैसे है वो भी केमिस्ट्री अभी अंडरस्टैंड करेंगे। लेकिन इनके पास ये ऑप्शन भी होता है कि ये इस सेंटर पे भी अटैक कर सकते हैं, यानी कि जो कंपैरेटिवली लेस चार्ज डेंसिटी वाला सेंटर है, सेंटर पे भी अटैक करके वन फोर एडिशन प्रोडक्ट भी दे सकते हैं। अभी कैसे प्रोडक्ट्स आएंगे इनको अभी स्टेप वाइज इंशाल्लाह मैकेनिज्म के थ्रू अंडरस्टैंड करते हैं। अभी हमने ब्रीफली क्या देखा, अभी हमने ब्रीफली देखा कि अगर हम gilman reagent को कंपेयर करें विद Grignard Reagent, तो gilman reagent क्या है, कंपैरेटिवली soft nucleophile है। soft nucleophile है, इट्स मीन कौन से एडिशन प्रोडक्ट देगा, वन फोर एडिशन प्रोडक्ट। और अगर हम इसको कंपेयर करें विद Grignard Reagent, तो हमने क्या स्टडी किया है कि Grignard Reagent जो हैं ये क्या हैं, कंपैरेटिवली हार्ड है, लेकिन ये प्रेफर करते हैं वन टू एडिशन को क्योंकि कंपैरेटिवली हार्ड है, यानी इनकी कंपैरेटिवली हाई चार्ज डेंसिटी है, तो प्रेफर करते हैं कि हाई चार्ज डेंसिटी वाले सेंटर पे अटैक करें। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि ये वन फोर प्रोडक्ट नहीं दे सकते, यानी कि हम सिंपली कह रहे हैं कि Grignard Reagent, लाइक यहाँ से रिएक्शन से भी क्लियर हो रहा है कि अगर हम Grignard Reagent का रिएक्शन करवाएं with alpha beta unsaturated carbonyl, तो हमारे पास क्या हो सकता है, प्रेफरेबली तो वन टू एडिशन प्रोडक्ट आते हैं, लेकिन हमारे पास वन फोर एडिशन प्रोडक्ट भी आ सकते हैं। अब कैसे वन टू एडिशन प्रोडक्ट आते हैं, कैसे वन फोर एडिशन प्रोडक्ट आते हैं, इस चीज़ को मैकेनिज्म से अंडरस्टैंड करते हैं। तो सबसे पहले मैकेनिज्म देख लेते हैं फॉर वन टू एडिशन प्रोडक्ट्स। यानी कि हमने क्या लिया, अल्फ़ा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स लिए, ये अल्फ़ा पोजीशन, ये बीटा पोजीशन। और इसका हम पहले रिएक्शन स्टडी करने जा रहे हैं with Grignard reagent. Grignard reagent यहाँ पर हमने क्या लिया है, मिथाइल मैग्नीशियम ब्रोमाइड। और अभी हमने इसकी नेचर को अंडरस्टैंड कर लिया, बिहेवियर को अंडरस्टैंड कर लिया है कि ये क्या है, कंपैरेटिवली hard nucleophile है। hard nucleophile यानी कि इसके लिए प्रेफरेबल अटैकिंग साइड कौन सी है, ये कार्बन सेंटर है जहाँ पर चार्ज डेंसिटी हाई है। तो अगर क्या करें, हमारे पास ये जो Grignard Reagent है, यहाँ से इस पे नेगेटिव चार्ज है, यहाँ से ये क्या करे, इस सेंटर पे यानी इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे अटैक करे। जब ये इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे अटैक करेगा तो ऑब्वियसली ये जो पाई बॉन्ड है ये रेजोनेट कर जाएगा इस ऑक्सीजन की तरफ। एज रिजल्ट हमारे पास यहाँ पर देखें बॉन्ड ऊपर जब ऑक्सीजन की तरफ रेजोनेट करेगा, यहाँ से एक मिथाइल ग्रुप ने अटैक किया है, ये अब जो नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन है, ऑक्सीजन है ये क्या करेगा, इस मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ इस तरीके से बॉन्डिंग कर लेगा। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में हाइड्रोलिसिस होगी। हाइड्रोलिसिस मीन हम एसिडिक मीडियम प्रोवाइड करेंगे तो ये जो ओ नेगेटिव है ये मीडियम में से प्रोटॉन को अब्स्ट्रैक्ट कर लेगा और इस तरीके से हमारे पास प्रोडक्ट आ जाएगा। और इस एडिशन प्रोडक्ट को हम क्या कह देते हैं कि ये कौन सा एडिशन प्रोडक्ट आया है, वन टू एडिशन प्रोडक्ट आया है। क्यों हम इसे वन टू एडिशन प्रोडक्ट कह रहे हैं? अगर हम देखें यहाँ पर ये क्या है, वन सेंटर, ये टू, ये थ्री एंड फोर जो हमने ऐड किए हैं इसमें सब्स्टिट्यूएंट ग्रुप यानी कि methyl group and hydroxyl group, अगर हम इसको देखें तो ये वन एंड टू पोजीशन पे ऐड हुए हैं। That's why हम कह रहे हैं वन टू एडिशन प्रोडक्ट, यानी कि एक हमने रिएक्टिविटी देख ली कि अगर हमारे पास क्या हो रहा है, Grignard Reagent जो है वो प्रेफरेबली अटैक कर रहा है इस कार्बन सेंटर पे, तो मैकेनिज्म क्या होगा, यानी कि इस फर्स्ट स्टेप में हम क्या कह रहे हैं कि ये क्या है, यहाँ से पार्शियल नेगेटिव सेंटर है, ये अटैक करेगा इस इलेक्ट्रोफिलिक सेंटर पे जो कि हाई चार्ज डेंसिटी सेंटर है, यहाँ से पाई बॉन्ड जो है ऑक्सीजन की तरफ रेजोनेट कर जाएगा। सेकेंड स्टेप में क्या होगा, सेकेंड स्टेप में हाइड्रोलिसिस होगी और एज ए रिजल्ट हमारे पास क्या आ जाएगा, वन टू एडिशन प्रोडक्ट आ जाएंगे। बट जिस तरीके से हमने अभी स्टार्ट में भी डिस्कस किया कि Grignard Reagent के पास पॉसिबिलिटी है कि ये हमारे पास हाई चार्ज डेंसिटी सेंटर पे भी अटैक कर सकता है, it's mean इस सेंटर पे भी अटैक कर सकता है, ये जो चार्ज डेंसिटी सेंटर है कार्बन, इस कार्बन पे भी अगर इस कार्बन पे अटैक करेगा तो वन टू प्रोडक्ट्स आएंगे। कैसे वन टू प्रोडक्ट्स आएंगे ये अभी हम डिटेल में स्टडी कर चुके हैं। लेकिन जो Grignard Reagent है इसके पास पॉसिबिलिटी है कि ये क्या कर सकता है, इस कार्बन सेंटर पे भी अटैक कर सकता है। तो क्या होगा कि अगर यहाँ से ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज है, ये यहाँ से इस सेंटर पे अटैक करेगा तो हमारे पास क्या होगा, जब ये इस सेंटर पे अटैक करेगा तो ऑब्वियसली ये जो पाई बॉन्ड है ये इनवर्ड रेजोनेट कर जाएगा और यहाँ से ये जो पाई बॉन्ड है ये ऑक्सीजन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। अब ये जो नेगेटिव चार्ज ऑक्सीजन होगा ये क्या करेगा, ये मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ इस तरीके से बॉन्डिंग कर लेगा। सेकेंड स्टेप एग्जैक्टली सेम होगा। सेकेंड स्टेप में क्या होगी, इसकी हाइड्रोलिसिस होगी। तो हाइड्रोलिसिस के रिजल्ट में अगर हम देखें तो जिस तरीके का हमें प्रोडक्ट ऑब्टेन होगा। अब अगर हम इस प्रोडक्ट को देखें तो इसमें क्या है, ये इनोलिक फॉर्म है। इनोलिक फॉर्म मीन कि हमारे पास क्या है कि जो डबल बॉन्ड बना हुआ है वो बिटवीन टू कार्बन बना हुआ है। अगर हम देखें तो ये थोड़ी लेस स्टेबल स्टेट है। तो ये क्या हो सकता है, ये टाटोमराइज हो सकता है, यानी इसमें रीअरेंजमेंट की पॉसिबिलिटी है। रीअरेंजमेंट कैसे होगी कि यहाँ से जो प्रोटॉन है ये इस ऑक्सीजन से शिफ्ट हो जाएगा टूवर्ड दिस कार्बन, और ये जो डबल बॉन्ड है ये शिफ्ट हो जाएगा between this carbon and this oxygen, because यहाँ पर जो डबल बॉन्ड है वो बिटवीन टू कार्बन एटम है जो कि कंपैरेटिवली लेस स्टेबल है एज़ कंपेयर टू अगर डबल बॉन्ड बने between carbon and oxygen atom. Simply यानी कि यहाँ पर क्या हो गई है, टाटोमराइजेशन हो गई है। और इस सब प्रोडक्ट को हम क्या बोलेंगे, ये कौन सा प्रोडक्ट है, वन फोर एडिशन प्रोडक्ट है। बिकॉज अगर हम इसमें कंपैरेटिवली देखें तो one two three and four, one and four position पे एडिशन हो रही है। यानी सिंपली हमने देखा कि जो Grignard Reagents हैं इनमें पॉसिबिलिटी है ये दोनों तरह के एडिशन प्रोडक्ट्स शो कर सकते हैं। ये वन टू एडिशन प्रोडक्ट भी दे सकते हैं एंड वन फोर एडिशन प्रोडक्ट भी दे सकते हैं। वन टू एडिशन प्रोडक्ट की केमिस्ट्री हमने ऑलरेडी अंडरस्टैंड की है। अभी हमने किसकी देखी है, वन फोर की, जिसमें हमने सबसे पहले क्या करना है, जो Grignard Reagent है ये यहाँ से क्या करेगा, अटैक करेगा लेस चार्ज डेंसिटी सेंटर पे, यानी इस कार्बन सेंटर पे। जब ये यहाँ पर अटैक करेगा यानी यहाँ पर मिथाइल ग्रुप आ जाएगा, तो ये जो पाई बॉन्ड है ये इनवर्ड रेजोनेट कर जाएगा। जब इनवर्ड रेजोनेट करेगा तो यहाँ से ये जो डबल बॉन्ड है ये शिफ्ट हो जाएगा टूवर्ड ऑक्सीजन। ये जो नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन है ये क्या करेगा, मैग्नीशियम ब्रोमाइड के साथ इस तरीके से इंटरमीडिएट जनरेट कर देगा। सेकेंड स्टेप क्या होगा, हाइड्रोलिसिस होगी कि यहाँ जो नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन है ये मीडियम में से प्रोटॉन को अफेक्ट कर लेगा और एज रिजल्ट हमारे पास इस तरीके से इनोलिक फॉर्म जनरेट हो जाएगी। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में टाटोमराइजेशन होगी। टाटोमराइजेशन मीन कि यहाँ से क्या है, प्रोटॉन जो है ये शिफ्ट हो जाएगा between this oxygen and this carbon. तो फाइनली हम देख सकते हैं कि इस तरीके से वन फोर एडिशन प्रोडक्ट आ जाएगा। तो यहाँ तक सिंपली हम क्या कर सकते हैं, हमने अंडरस्टैंड कर लिया कि अगर हम गिलमैन सॉरी Grignard Reagent लें और इसका रिएक्शन करवाएं with alpha beta unsaturated carbonyls, तो हमने देखा कि ये वन टू एडिशन प्रोडक्ट भी दे सकता है और वन फोर एडिशन प्रोडक्ट भी दे सकता है। इसके बिहाइंड की रीज़न क्या है, क्यों ये दोनों तरह के प्रोडक्ट दे सकता है, मैकेनिज्म क्या है, ये अभी अभी हमने अंडरस्टैंड कर लिया है। अब देखते हैं कि अगर हम क्या करें, gilman reagent लें और इसका रिएक्शन करवाएं with alpha beta unsaturated carbonyls, तो किस तरह के प्रोडक्ट्स आते हैं।
अब अगर क्या करें हम अल्फा बीटा अनसेचुरेटेड कार्बोनिल्स लें और इसका रिएक्शन करवाएं विद gilman reagent, तो स्टार्ट में इंट्रोडक्शन में हमने अंडरस्टैंड कर चुके हैं कि जो gilman reagent है ये क्या होते हैं, कंपैरेटिवली soft nucleophile होते हैं। Soft nucleophile it's mean कि इनमें जो चार्ज डेंसिटी है वो क्या होगी, लेस होगी। तो फिर ये प्रेफरेबली जिस सेंटर पे अटैक कर सकेंगे, कौन से सेंटर पे अटैक कर सकेंगे, जिसमें चार्ज डेंसिटी लेस होगी। तो हमारे पास दो अटैकिंग साइट्स हैं, या इस कार्बन सेंटर पे या इस कार्बन पे। तो प्रेफरेबली ये कौन से सेंटर पे अटैक करेगा, इस कार्बन सेंटर पे अटैक करेगा, because यहाँ पर चार्ज डेंसिटी कंपैरेटिवली क्या होगी, लेस होगी। और एज रिजल्ट फिर हम कहेंगे जो एडिशन प्रोडक्ट देंगे ये वो कौन से एडिशन प्रोडक्ट देंगे, Gilman reagent one four addition product. अब कैसे ये रिएक्शन होता है इसको मैकेनिज्म से अंडरस्टैंड करते हैं। सबसे पहले अगर हम देखें तो हमारे पास क्या है, ये है हमारा जो रिएक्टेंट है यानी अल्फा बीटा अनसैचुरेटेड कार्बोनिल्स, इसका हम रिएक्शन करवाते हैं with Gilman reagent. Gilman reagent it's mean कि हमारे पास क्या है, ये डाई अल्काइल लिथियम क्यूपरेट। तो यहाँ से क्या है, ये जो अल्काइल सेंटर है इस सेंटर से ये अटैक करेगा इस कार्बन सेंटर पे। अब इसी कार्बन सेंटर पे प्रेफरेबली अटैक क्यों कर रहा है, इसकी रीज़न को हम अंडरस्टैंड कर चुके हैं। जब ये इस सेंटर पे अटैक करेगा it's mean यहाँ से अल्काइल ग्रुप ये इधर अटैक किया इसने, तो जब यहाँ पे ये अल्काइल ग्रुप अटैच होगा तो क्या होगा कि ये जो पाई बॉन्ड है ये क्या होगा, इनवर्ट शिफ्ट हो जाएगा और यहाँ से ये जो है ऑक्सीजन इस तरीके से ये जो नेगेटिव चार्ज है ऑक्सीजन की तरफ शिफ्ट हो जाएगा। अब ये नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन क्या करेगा, यहाँ से लिथियम के साथ बॉन्डिंग बना लेगा। और साथ अगर हम देखें तो ये क्या होगा हमारे पास, इस तरीके से कॉपर का एक रिएजेंट या एक कंपाउंड जनरेट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में अब क्या होगा, नेक्स्ट स्टेप में इसकी हाइड्रोलिसिस होगी। हाइड्रोलिसिस मीन ये क्या करेगा, मीडियम में से प्रोटॉन को एब्स्ट्रैक्ट कर लेगा। जब ये मीडियम में से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा तो कुछ इस तरीके की स्पीशीज जनरेट हो जाएगी। अब अगर हम इसको देखें, अभी जिस तरीके से हमने Grignard Reagent में स्टडी किया कि जो इनोलिक फॉर्म है ये कंपैरेटिवली क्या होती है, लेस स्टेबल होती है। तो फिर नेक्स्ट स्टेप में क्या हो जाएगी इसकी टाटोमराइजेशन। टाटोमराइजेशन मीन यहाँ से ये जो प्रोटॉन है ये क्या हो जाएगा, शिफ्ट हो जाएगा from this oxygen toward this carbon. और इन अदर वर्ड्स हम कह रहे हैं कि ये जो डबल बॉन्ड है ये क्या कर जाएगा, इन दो कार्बन के बजाय इसकी क्या हो जाएगी, शिफ्टिंग हो जाएगी between this carbon and this oxygen. और एज रिजल्ट फाइनली हमारे पास ये कौन सा प्रोडक्ट आ जाएगा, वन फोर एडिशन प्रोडक्ट। इसी को अगर हम लोग यहाँ पर अंडरस्टैंड करें तो हमने क्या बात की है कि हमारे पास क्या होता है, स्टेप वन में अटैक होता है एट एस पी टू हाइब्रिडाइज यानी कि लेस चार्ज सेंटर पे, यानी यहाँ पर यही बेसिक की है कि जब gilman reagent है तो वो जस्ट प्रेफरेबली के सेंटर पे अटैक कर सकता है लेस चार्ज डेंसिटी सेंटर पे। इसके बिहाइंड की रीज़न क्या है कि जो हमारा gilman reagent है ये कंपैरेटिवली soft nucleophile है। It's mean यहाँ से ये अटैक करेगा इस कार्बन सेंटर पे, तो यहाँ पे इस तरीके से ये सब्सटीट्यूटेड ग्रुप ऐड हो गया, ये जो पाई बॉन्ड है इनवर्ड रेजोनेट कर जाएगा और यहाँ से ये जो बॉन्ड है ये शिफ्ट हो जाएगा टूवर्ड ऑक्सीजन। ये नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन क्या करेगा, मीडियम में से लिथियम के साथ रिएक्शन कर लेगा और साथ यहाँ से हमारे पास कॉपर का कंपाउंड जनरेट हो जाएगा। नेक्स्ट स्टेप में अब क्या होगी, इसकी हाइड्रोलिसिस होगी। हाइड्रोलिसिस होगी तो इस तरीके से इनोलिक फॉर्म जनरेट हो जाएगी, यानी यहाँ से अब जो नेगेटिवली चार्ज ऑक्सीजन है ये मीडियम में से प्रोटॉन एब्स्ट्रैक्ट करेगा और इनोलिक फॉर्म जनरेट कर देगा। और लास्ट स्टेप में फिर क्या होगा, इसकी टाटोमराइजेशन हो जाएगी। तो होपफुली यहाँ तक हमने क्या किया, कंपैरेटिव स्टडी की, gilman reagent को हमने कंपेयर किया विद Grignard Reagent. इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर्स में हम डिस्कस करेंगे ऑर्गेनोपैलेडियम कंपाउंड की केमिस्ट्री को।